नमस्कार दोस्तों, ये एक फीमेल का पाम है और इनकी वर्तमान आयु लगभग साढ़े पैंतालीस साल है। ये विदेश में रह रहे और भारतीय व्यक्ति है। जब किसी के पाम में जब इस तरह की सीधी रेखा हो तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा समझदार होते हैं और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ते हैं। ये पाम पूरा रेक्टेंगल और स्क्वायरिश दोनों है। ऐसे लोग सेल्स एंड मार्केटिंग में भी एक्सपर्ट रहते हैं और प्लस मेहनती भी होते हैं, जिनका पाम चौड़ा होता है। तो ये दोनों गुण पाए जाते हैं। फर्स्ट फैलेंज नुकीला है तो कार्य के प्रति अच्छी खासी जिद होती है और सेकंड फैलेंज भी अच्छा है तो जहाँ लॉजिक की ज़रूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की ज़रूरत है वहाँ चुप रहे। और अंगूठा मांसल है तो अपने हितों की रक्षा करने वाले होते हैं। दोनों उंगलियाँ लगभग सीधी चल रही है, थोड़ी सी सूर्य की उंगली बड़ी है तो हिम्मती स्वभाव शो होती है। और इनके फैलेंज सपाट है तो कहीं ना कहीं बिजनेस माइंड तो इनके जीवन में हो गई, ये अच्छे खासे बिजनेस माइंडेड होंगे। ये उंगली का फैलेंज मुड़ रहा है तो कहीं ना कहीं पैसा कमाने की ललक भी ऐसे लोगों में ज़्यादा पाई जाती है। और ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंची तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति कमज़ोर होता है जब ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंचती तो। अब इनके क्लोजअप की ओर चलते हैं। बुध पर्वत अपने आप में उभार, ये जब उभार होता है, पैडिंग होती है इस पर, तो ऐसे लोग सुंदर होते, कई भाषा के जानकार होते, बोलने न आए, लिखने न आए, पर समझ में तो इनको आती है। स्पष्ट वक्ता होते, प्लस बहुत सारी लाइनें हैं तो बिजनेस सेंस भी अच्छा खासा व्यक्ति में रहता है। और बहुत सारी लाइनें तो हीलर टाइप की क्वालिटी भी रहती है, यानी खुद दुखी हो पर कोई दुखी व्यक्ति आ गया तो उसे बातों में ऐसा हील करते हैं कि सामने वाला खुश होके चला जाए। एक तो ये खासियत हुई। ये बुध पर्वत व्यक्ति को सुंदरता भी देता है और ये लाइनें अच्छी सुंदरता देती है। बुध पर्वत आपका उभार है तो सुंदरता मिलेगी और उस पर बहुत सारी लाइनें हैं तो आपको उस सुंदरता में और चार चांद लगे इस तरह की व्यक्तित्व मिलती है। तो ये एडवांटेज है आपके हाथ में। अब आपकी सूर्य रेखा को देखें तो सूर्य रेखा यहाँ से ऑपरेट होना चालू हो रही है और ये सीधी चल रही है। तो ये उम्र होगी लगभग 44 के आसपास या 45 के आसपास, प्लस माइनस वन ईयर। यहाँ से कंफर्टेबल इनकम आनी चालू होगी। पर वर्तमान समय में इनकी धन रेखा डिस्टर्ब थी, पर आगे चलकर बहुत अच्छे समय में, यानी हो सकता है एक आध महीने में या छः महीने में इनको पॉजिटिव फल मिलने चालू हो, वो जब धन रेखा पर आएँगे तब उसके बारे में डिस्कस करेंगे। ये कंफर्टेबल इनकम देगी, यश भी देगी। जब सूर्य रेखा होती है तो ऐसे तो जीवन भर यश मिलता है, पर जब वो एक्टिव होती है और जब से सीधी होगी, ये लगभग उम्र सीधी होगी 49 के आसपास, अभी थोड़ी सी क्रॉस में चल रही है, पर ये जैसे ही सीधी होती है इसका फल ज़्यादा मिलना चालू होता है और जितनी भी सीधी लाइनें होती है वही ज़्यादा फल देती है। जैसे अभी ये धन रेखा है, ये ऐसे चल रही है और जहाँ घुमाव लेगी वहाँ धन कम होगा, यानी कम आएगा इनकम। पर ये जब सीधी होती है वैसे ही धन की प्राप्ति ज़्यादा होती है। तो ये एक चीज़ है इनके हाथ में, ये प्लस पॉइंट है। मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन क्लियर कट बनी हुई है, तो एक से अधिक प्रॉपर्टी खरीदेंगे या निर्माण करेंगे। एक शुक्र वलय बना हुआ है जो यहाँ से चली लाइन और ये इस तरह से ऑपरेट हो रहा है। तो ऐसे लोग अगर ये बचपन से हो तो जन्म लेते ही परिवार संपन्न बनता है और ससुराल में आने के बाद ससुराल भी संपन्न बनता है। तो ये भी एक खासियत इनमें पाई जाती है। जहाँ आम इंसान एक हज़ार कमाता है <coughs> वहाँ ये लोग लाखों कमाते हैं। तो ये एक एडवांटेज इनके हाथ में है। यहाँ विद्या रेखा भी है, तो व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और बेसिक नॉलेज के कारण व्यक्ति अपने जीवन में प्रोग्रेस भी करता है और लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी ज़्यादा लोग पूछ पूछ कर काम करेंगे। इनके शनि पर्वत में ये पार्ट थोड़ा सा उभार है, तो ऐसे लोगों को सुबह उठने में कहीं ना कहीं आलस्य का सामना करना पड़ता है, यानी अच्छा नहीं लगता। पर एक बार व्यक्ति आंखें खोल लेता उसके बाद एक्टिव रहता है। और यहाँ पर देखें तो एक रेखा पूरी सूर्य पर्वत की ओर देख रही है, विदेश से धन प्राप्ति की रेखा है और एक और फेट लाइन निकल रही है जो अप टू एंड तक जा रही है। इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे जब फेट लाइन पर आएंगे। पर बुढ़ापे तक कंटिन्यू रेखा है तो बुढ़ापे तक इनकम आती रहेगी। जुपिटर माउंट, किसी भी महिला का जुपिटर माउंट अच्छा होना बहुत ज़रूरी है। ऐसे लोगों को पारिवारिक और सांसारिक सुख अच्छा मिलता है। और इस पर देखें तो मुझे कहीं ना कहीं ये स्क्वायर साइन लग रही है। अगर ये कंप्लीट होगी तो बत्तीस साल के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी और छत्तीस साल में अथॉरिटी पोजीशन मिली होगी। यहाँ पर एक लाइन, दो और ये तीन, ये मल्टीपल इनकम देती है। व्यक्ति को पामिस्ट्री, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के जो मिस्ट्री साइंस होते हैं उसमें इंटरेस्ट जाता है। तीसरी चीज़, व्यक्ति धार्मिक बनता है और चौथी चीज़ सेवाभावी बनता है। ये चार बेनिफिट दिलाती है। तो ये भी एक एडवांटेज है इनके हाथ में।
अंदरूनी मंगल काफ़ी अच्छा है। इस तरह का अंदरूनी मंगल वाला व्यक्ति शारीरिक रूप से अच्छा रहता है, यानी एनर्जी अच्छी होती है। सेम इसी तरह का भारी मंगल भी अच्छा है। तो व्यक्ति का भारी मंगल भी व्यक्ति को हिम्मती बनाता है। संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का, का सामना करता है और जब किसी से मिलता है तो एनर्जी के साथ मिलता है, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है। तो ये सारे एडवांटेज इनके हाथ में है। सेम चंद्र पर्वत देखे तो थोड़ा सा भी पार्ट अगर चंद्र का दबता है तो बातें करने का शौक ज़्यादा होता है व्यक्ति को, और पैडिंग अच्छी है चंद्र पर्वत पर। ये व्यक्ति का विदेश से संबंध लाती है और ये ऑलरेडी विदेश में ही है। सेकंड चीज, इनकी पूरी जीवन रेखा ही चंद्र पर्वत पर जा रही है, तो ऐसे लोगों के बहुत अच्छे चांस होते हैं विदेश सेटलमेंट के। और यहाँ पर एक फोर्क बन रहा है, इस तरह का फोर्क व्यक्ति को यात्राएं ज़्यादा कराता है। चंद्र पर्वत जब आपका अच्छा होता है तो आप अच्छे परचेसर होते हो, वैल्यू फॉर मनी परचेस करने वाले होते हो, रिफाइंड सोच होती है। जब ये लोग पैसा कमाते हैं तो घर के फर्नीचर भी देखने लायक होते हैं और ऑफिस के फर्नीचर भी देखने लायक होते हैं, और नई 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 चीज़ें करने का शौक व्यक्ति में हमेशा पनपता है और समझ और सोच होती है, वो काफ़ी रिलैक्स माइंड वाले, एक शांति प्रिय टाइप के लोग होते हैं ये लोग। तो ये एक एडवांटेज व्यक्ति को चंद्र पर्वत से मिलता है। और इनके हाथ में एक अच्छा सा मनी ट्रायंगल भी है। तो जब इस तरह का ट्रायंगल होता है तो कहीं ना कहीं इनकम के सोर्स बने रहते हैं और अच्छी खासी मात्रा में, मैं ये नहीं कहता बहुत ज़्यादा मात्रा में, पर एक व्यवस्थित अर्निंग व्यक्ति करता है अपने जीवन में और एक व्यवस्थित सेव भी करता है। शुक्र पर्वत भी जैसा चाहिए वैसा है, काफ़ी उन्नत है और इस पर जितने स्क्वायर है ये सारी प्रॉपर्टी की ओर इशारा जा रहा है, तो प्रॉपर्टी के योग भी इनके हाथ में अच्छे खासे हैं। और शुक्र पर्वत जिस व्यक्ति का अच्छा होता है वो व्यक्ति कहीं ना कहीं अच्छे कपड़े पहनता है, अच्छी तरह रहता है, गर्मी पसंद नहीं आती, एक शरीर में अलग तरह की ऊर्जा पाई जाती है। तो ये सारा एडवांटेज इनको मिला हुआ है। हृदय रेखा को देखे तो दो तरह से चल रही है। एक तो रेखा यहाँ से निकली और यहाँ तक चली, एक रेखा इनकी मंगल की ओर से निकलती है, ये गुस्सा दिलाती है व्यक्ति को। तो सर्टेन एज तक तो ये थोड़े से आदर्शवादी भी रहे होंगे, पर ये धीरे धीरे आदर्शवाद इनका खत्म हुआ होगा। ये उम्र लगभग चौंतीस के आसपास, यहाँ तक इनका आदर्शवाद खत्म हो चुका होगा और ये लाइन इनको गुस्सा दिलाती है और इस तरह से आगे बढ़ रही है और थोड़ी आगे चलकर यहाँ से ये डार्क बन रही है और ये पीरियड होगा उम्र का लगभग ये उम्र का 45 46 के आसपास का समय, तो इनके पास जिम्मेदारियां बढ़ जाएगी। इसके बाद ये व्यक्तिगत जीवन के बदले किसी और के लिए जीते होंगे, इस तरह का एहसास इनको होगा। और आपाधापी लगी रहती है, कोई ना कोई एक झंझटमारी पूरी हुई नहीं कि दूसरी से पाला पड़ता है, इस तरह की स्थिति पैदा होती है। यानी या तो काम का बोझ बढ़ता है या कोई ना कोई जिम्मेदारियां बढ़ती है, इस तरह की स्थितियां पैदा होती है। और जिस व्यक्ति के हाथ में इस तरह से लाइनें एक आध दो नीचे की तरफ जाए तो ये लोग माँ बाप का ख्याल रखने वाले लोग होते हैं। और एक लाइन ऊपर की तरफ जाती है तो कहीं दुखी भी हुआ व्यक्ति तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। अब ये जो लाइन है इनकी माइंड लाइन, माइंड लाइन पर मैं ये नहीं कहूँगा कि यव साइन है, यव साइन से ये बचे हुए हैं, पर कहीं ना कहीं प्रेशर बना रहता है व्यक्ति के जीवन में। एक तो जुपिटर से स्टार्ट हुई और ये यहाँ चलकर यहाँ पर ये लगभग ब्रेक हो रही है। अब जुपिटर से स्टार्ट होती है तो व्यक्ति महत्वाकांक्षी होता है और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करता है। अब इस पीरियड को देखें तो ये लगभग पीरियड होगा इनके जीवन का अंदाजित 36 के आसपास ऐसी कोई घटना भी घटी होगी जो इनको मन को विचलित किया होगा। और उसके बाद 35 36 के आसपास घटना घटी होगी और उसके बाद ये सीरियस भी बने होंगे और धार्मिक भी बने होंगे। और यहाँ पर देखें तो ये डबल जब चलती है तो कोई ना कोई प्रेशर व्यक्ति के जीवन में बना ही रहता है और ये 32 तक इनके जीवन में प्रेशर बना रहा होगा। और उसके बाद ये माइंड लाइन यहाँ से शुरुआत हुई और ये नीचे की तरफ झुक रही है। ये नीचे की तरफ झुकने का मतलब है व्यक्ति इमेजिनेशन पावर काफ़ी हाई होता है, व्यक्ति धार्मिक बनता है, उसे कोई ना कोई देवीय शक्ति उसके साथ चलती है, इस तरह का एहसास होता है। ये स्टेट ऑफ माइंड होता है, ये सबके साथ लागू नहीं होता है, जिसकी माइंड लाइन नीचे की तरफ झुकती है उसी के साथ होता है। और बाहर वालों के लिए उत्तम होते हैं, घर में किसी एक व्यक्ति को ज़्यादा बोल बोल करते हैं, ये बहुत बड़ा माइनस पॉइंट इनमें पाया जाता है। अब इनकी जीवन रेखा पर चलते हैं। जीवन रेखा पर उम्र 35 के आसपास एक राहु रेखा ने काटा। अब ये जिस जगह पे रह रहे वहाँ इस तरह की राहु रेखाएं परेशान नहीं करती और इसी पीरियड में एक ऑफशूट भी था तो कोई ना कोई सफलता भी इनको प्राप्त हुई होगी। उसके बाद 37 के आसपास एक राहु रेखा ने काटा। उसके बाद 39 के आसपास एक ऑफशूट था, इसने भी इनको सफलता दी होगी।
और एक 42 के आसपास भी ऑफशूट है। इस ऑफशूट ने भी इनको कोई ना कोई सफलता दी होगी। उसके बाद 44 के आसपास एक राहु रेखा ने काटा और उसके बाद एक छोटी सी राहु रेखा 50 के आसपास काट रही है और यहाँ से एक ट्रायंगल बन रहा है इनके हाथ में। अगर ये स्पष्ट होगा तो यहाँ पर अच्छी खासी प्रॉपर्टी भी ये खरीदेंगे। और ये पीरियड होगा लगभग 44, 45 से लेकर आने वाले 20-25 सालों में। ये ट्रायंगल मुझे एक आध फोटोग्राफ में काफ़ी क्लियर लगा। तो ऐसा जब ट्रायंगल बनता है तो समय अच्छा भी चलता हमारा और हमारे जीवन में प्रॉपर्टियाँ भी आती है और काफ़ी अच्छी जीवन रेखा है। तो स्वास्थ्य और ये सारी चीज़ें जीवन में अच्छी रहने वाली इनके, कोई बहुत ज़्यादा रुकावटों वाला हाथ नहीं है। हाँ, धन रेखा पर ज़रूर डिस्टर्बेंस है। अब धन रेखा पर आते हैं हम। एक तो चंद्र पर्वत से शुरुआत होती है तो व्यक्ति या तो लोगों का सहयोग अच्छा मिलता है या विदेश से धन लाभ शो करता है। और उस पर एक कट आया, यह उम्र होगी लगभग 29 के आसपास या 30 के आसपास। कोई ना कोई आर्थिक कष्ट इनको उठाना पड़ा होगा या कोई भारी खर्च आया होगा। उसके बाद आगे की स्थिति हम इनके और एक क्लोजअप है उस पर चलते हैं। ये यहाँ पर, ये यहाँ तक अगर ये रेखा तो 36 के आसपास से डिस्टर्ब दिख रही है, 36 से लेकर ये यहाँ तक डिस्टर्ब दिख रही है इस फोटोग्राफ के हिसाब से। तो ये जो पीरियड है ये इनके लिए टफ रहा होगा और उसमें भी 42, 43 में भारी आर्थिक नुकसान का सामना इन्होंने किया होगा। और ये लगभग 45 या ज़्यादा से ज़्यादा 46 तक इनके जीवन में ये तकलीफ रही होगी। और उसमें भी ये जो पीरियड गया होगा 42 से लेकर ये अंत होने तक ये काफ़ी टफ गया होगा, काफ़ी टफ। इतना पीरियड तो बहुत ज़्यादा टफ इनके जीवन में गया होगा। नेकी कर दरिया में डाल, खुद के सगे दूर हो जाते हैं, हमें लोग काटने दौड़ते हैं, अनएक्सपेक्टेड एक्सपेंस आता है, नुकसान जाता है, पता नहीं चलता क्या हो रहा है जीवन में। ये इस तरह की कंडीशन पैदा होती है। उसके बाद वापस इनकी फेट लाइन स्मूथ हो रही है और यहाँ से एक और नई रेखा खुल रही है, धन रेखा, वो इस पर देखते हैं हम। जो प्रॉब्लम था वहाँ देख लिया हमने। अब ये जो रेखा ओपन हो रही है और ये अच्छी खासी जुपिटर की ओर थोड़ी सी झुक रही है, तो ये ग्रोथ ज़्यादा देगी और ये पीरियड होगा इनका लगभग फोर्टी फोर के आसपास से कोई व्यवसाय चालू किया होगा, फोर्टी फोर या फोर्टी फाइव के आसपास से, और वो धीरे धीरे ग्रोथ अच्छा देगा और ये लाइन भी ग्रोथ वाली है। तो आगे आने वाला समय मुझे नहीं लगता अब ज़्यादा समय इनके जीवन में कष्ट रहा है, आगे चलकर वापस इनकी जीवन स्मूथ हो जाएगी और अच्छा खासा व्यवस्थित जीवन जिएंगे, ऐसा इस तरह से इनकी फेट लाइन से लग रहा है। तो शॉर्ट टाइम का ही टेंस रहा है, हो सकता है दो महीना लगे, हो सकता है छः महीना, और ज़्यादा से ज़्यादा ट्वेल्थ मंथ, उसके बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व होते दिख रहा है आपके हाथ पर एज पर फोटोग्राफ। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।